आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, the question here given is the maximum value of sine to the power 4 theta plus cos to the power 4 theta is. तो यहाँ पे जो हमें क्वेश्चन दिया गया है उसमें हमें ये बताना है कि इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो क्या होगी। ठीक है, तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, आ, अगर sine square theta plus cos square theta, या फिर अगर हम लोग बात करें a square plus of b square के फॉर्मूले की, तो ये होता है हमारा ए प्लस बी का whole square minus of two A B. ठीक है, तो अगर हम लोग साइन, अ, स्क्वायर थीटा को ए मान लें और कॉस स्क्वायर थीटा को बी मान लें, ठीक है, तो अगर हम लोग साइन स्क्वायर थीटा को ए मान लें और कॉस स्क्वायर थीटा को अगर हम लोग बी मान लें, तो हमारा जो, अ, यहाँ पे आएगा फॉर्मूला वो क्या आएगा, तो वो आ जाएगा हमारा, अ, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो पहले हमारा यहाँ पे हो जाएगा cos, uh, sine square theta, sine square theta, uh, plus of cos square theta का whole square minus of two, uh, sine square theta into cos square theta. ठीक है, और अगर हम लोग इसको सॉल्व करें तो हमें मालूम है कि sine square theta plus cos square theta की जो वैल्यू है वो क्या होती है, तो इसकी वैल्यू होती है वन। वन का स्क्वायर करेंगे तो भी हमारा वन ही आएगा, तो इसको हम लोग अगर सॉल्व करें फर्दर तो हो, होगा वो one minus of two sine square theta into cos square theta. ठीक है, अब अगर हम लोग यहाँ पे जो हमें दिया गया है थीटा, अगर हम लोग उसकी वैल्यू, अ, जीरो डिग्री मान लें, ठीक है, तो अगर थीटा की अगर वैल्यू हम लोग मान लें जीरो डिग्री, तो हमारा क्या हो जाएगा आंसर, अ, वैल्यू, तो let, let, uh, theta is equal to zero degree अगर हम लोग करते हैं तो फिर हमारा जो, अ, वैल्यू है वो क्या आएगा, तो वो आ जाएगा one minus of two Sine square zero degree into cos square zero degree, ठीक है। आ, तो <clears throat> अगर हम लोग आ, हमें यहाँ पे मालूम है कि जो हमारा ज़ीरो डिग्री होता है, जो जो हमारा साइन ज़ीरो की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, तो वो होती है ज़ीरो, ठीक है। तो साइन साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो होती है तो उसका जो जो होगा स्क्वायर वो भी ज़ीरो होगा, और अगर हम लोग उसको करेंगे इंटू टू से या फिर किसी से भी तो वो ज़ीरो हो जाएगा। तो जो हमारा यहाँ पे वैल्यू आएगा निकल के वो क्या आएगा, वो आ जाएगा वन माइनस ज़ीरो, क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू या फिर साइन सॉरी साइन ज़ीरो की वैल्यू जो है वो ज़ीरो होती है। तो हमारा जो यहाँ पे इस पूरे का जो ये जो पूरा टर्म है इसका जो इसकी वैल्यू होगी वो ज़ीरो हो जाएगी। तो हमारा जहाँ पे वैल्यू निकल के आएगा वो हो जाएगा one minus of zero which is one, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जो हमारा यहाँ पे साइन जो हमारे यहाँ पे जो यहाँ जो ये वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है जो कि है sine to the power four theta plus cos four theta, इसकी वैल्यू क्या होगी, तो इसकी वैल्यू जो है वो हो जाएगी वन, जो कि दिया हुआ यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में। तो जो हमारा फोर्थ ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।